नमस्कार छात्रों, आज हम NCERT कक्षा छः संस्कृत की पुस्तक दीपकम के पाठ छः का अभ्यास कार्य करेंगे। वयम अभ्यासम कुर्मः, हम सब अभ्यास करते हैं। प्रश्न एक है, पाठस्य आधारेण प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखन्तु। पाठ के आधार पर प्रश्नों के उत्तर एक पद में लिखिए। सबसे पहले है श्रद्धा सर्वत्र किम पश्यति। श्रद्धा सब जगह क्या देखती है? तो पाठ में आया था कि श्रद्धा सब जगह हरे रंग को देखती है, वो हरे पत्ते देख रही है, हरे तोते देख रही है। तो इसका उत्तर होगा हरित वर्णम। श्रद्धा सब जगह क्या देखती है? इसका उत्तर है हरित वर्णम, अर्थात हरे रंग को। इसके बाद है शुकः केन वर्णेन शोभते, अर्थात तोते किस रंग के थे? तो तोते थे हरित रंग के, हरे रंग के, हरे वर्ण में शोभित थे। तो यहाँ पर हम उत्तर लिखेंगे हरित वर्णेन, हरे रंग से। श्रद्धाया इष्ट वर्णः कः? श्रद्धा का प्रिय वर्ण क्या है? श्रद्धा का प्रिय रंग है हरा, तो यहाँ पर हम लिखेंगे हरितः। कः महान चित्रकारः? कौन महान चित्रकार है? महान चित्रकार है परमेश्वर। यहाँ पर हम लिखेंगे परमेश्वरः। इसके बाद है आदित्यः कान द्रष्टुम इच्छति। आदित्य क्या देखने की इच्छा करता है? इसका उत्तर है चित्रवर्णः, चित्रवर्णः शुकः, अर्थात विभिन्न रंगों के तोते। इसके बाद प्रश्न दो है, पाठस्य आधारेण प्रश्नानाम उत्तराणि पूर्ण वाक्येन लिखन्तु। पाठ के आधार पर प्रश्नों के उत्तर पूरे वाक्य में लिखिए। पहला है आचार्यस्य प्रावारकस्य वर्णः कः? आचार्य के प्रावार अर्थात कोट का रंग क्या है? आचार्य के कोट का रंग क्या है? तो अब हमें उत्तर एक पद में नहीं बल्कि पूरे वाक्य में लिखना है। तो हम लिखेंगे आचारस्य, आचार्यस्य प्रावारकस्य वर्णः श्वेतः अस्ति। श्वेतः अस्ति। आचार्य के कोट का रंग सफेद है। इसके बाद है कुत्र विविधेषु वर्णेषु पाटल पुष्पाणि सन्ति। कहाँ विभिन्न रंगों के गुलाब के फूल हैं? इसका उत्तर है मंजुलस्य, उद्याने अर्थात मंजुल के बगीचे में, मंजुलस्य उद्याने विविधेषु वर्णेषु पाटल पुष्पाणि सन्ति। मंजुल के उद्यान में विभिन्न रंगों के गुलाब के फूल हैं। इसके बाद है किम बहुवर्णमयम इति मंजुलस्य अभिप्रायः। मंजुल के अनुसार क्या विभिन्न रंगों से युक्त है? इसका उत्तर है इंद्रधनुः बहुवर्णमयम इति बहुवर्णमयम इति मंजुलस्य अभिप्रायः। मंजुल के अनुसार इंद्रधनुष विभिन्न रंगों से युक्त है। इसके बाद है चित्रवर्ण शुकाः कीदृशाः भवन्ति, विभिन्न रंगों के तोते कैसे होते हैं? इसका उत्तर है चित्र वर्ण शुकानाम चित्रवर्ण शुकानाम पक्षाः नीलः पीतः रक्तः च भवन्ति। चित्रवर्ण तोतों के पंख नीले, पीले और लाल होते हैं। इसके बाद है कस्य कस्य वर्णः कृष्णः, किस किस का रंग काला है? इसका उत्तर है काकस्य पिकस्य च वर्णः कृष्णः। काकस्य पिकस्य च वर्णः कृष्णः। कोय और कोयल का रंग काला है। इसके बाद प्रश्न तीन है, उचित वर्णेन सह शब्दम योजयन्तु। उचित रंग के साथ शब्द को जोड़िए। यहाँ पर ये कुछ रंग दिए हुए हैं और यहाँ पर कुछ शब्द हैं, तो उचित रंग के साथ उचित शब्द को जोड़ना है। यहाँ पर पहला शब्द है रक्तवर्णः। रक्तवर्णः अर्थात लाल रंग, तो हम इसे इसके साथ जोड़ देंगे, यह है लाल रंग। इसके बाद है नील वर्णः, नीला रंग यहाँ पर है।
कृष्ण वर्ण कृष्ण वर्ण का अर्थ है काला रंग, यहाँ पर है। हरित वर्ण अर्थात हरा रंग, ये यहाँ है। इसके बाद है श्वे पीत वर्ण पीत वर्ण पीला रंग यहाँ पर है। श्वेत वर्ण अर्थात सफ़ेद रंग यहाँ पर। पाटल वर्ण पाटल वर्ण का अर्थ होता है गुलाबी रंग, तो ये है यहाँ पर। और इसके बाद है नील लोहितः, नील लोहिता अर्थात बैंगनी रंग, तो ये है यहाँ पर। तो हमने रंगों के साथ उचित शब्दों को यहाँ पर जोड़ दिया। इसके बाद प्रश्न चार है, राष्ट्रध्वजस्य समुचितैः वर्णैः अधः प्रदत्तेषु वाक्येषु रिक्त स्थानानि पूरयन्तु। राष्ट्रध्वज के उचित वर्णों के द्वारा नीचे दिए गए वाक्यों में रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। पहला है ऊपरी डैश वर्णः अस्ति। सबसे ऊपर राष्ट्रध्वज में रंग होता है केसरिया, तो यहाँ पर हम लिखेंगे केसरः। ऊपरी केसरः वर्णः अस्ति, ऊपर केसरिया रंग है। मध्यः डैश वर्णः अस्ति, बीच में रंग होता है सफेद, तो यहाँ पर हम लिखेंगे श्वेतः। मध्ये श्वेतः वर्णः अस्ति। अधः डैश वर्णः अस्ति, नीचे रंग है हरा, तो यहाँ पर हम लिखेंगे हरितः। अधः हरितः वर्णः अस्ति, नीचे हरा रंग है। ध्वजस्य केंद्रे डैश वर्णः अस्ति, ध्वज के केंद्र में अर्थात ध्वज के बीच में कौन सा रंग होता है? नीला रंग, तो यहाँ पर हम लिखेंगे नीलः। ध्वजस्य केंद्रे नीलः वर्णः अस्ति, ध्वज के बीच में नीला रंग है। इसके बाद प्रश्न पांच है, प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखन्तु। प्रश्नों के उत्तर एक पद में लिखिए। पहला प्रश्न है, केशानाम वर्णः कः, केशों का अर्थात बालों का रंग क्या है? तो हमारे बालों का रंग होता है काला, तो यहाँ पर हम लिखेंगे कृष्णः। इसके बाद है आकाशस्य वर्णः कः, आकाश का रंग क्या है? नीला, तो यहाँ लिखेंगे नीलः। कदली फलस्य वर्णः कः, केले का रंग क्या है? केले का रंग होता है पीला, तो यहाँ लिखेंगे पीतः। तृणस्य वर्णः कः, तृण अर्थात घास, घास का रंग क्या है? हरितः अर्थात हरा। महिषस्य वर्णः कः, महिष अर्थात भैंस, भैंस का रंग क्या है? भैंस भी काले रंग की होती है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे कृष्णः। यहाँ पर हम श्यामः शब्द का प्रयोग भी कर सकते हैं। इसके बाद है मयूरस्य वर्णः कः, मोर का रंग क्या है? मोर के विभिन्न रंग होते हैं, मतलब उसमें एक रंग नहीं, एक से अधिक रंग होते हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे चित्रवर्णः।
चित्र वर्णः। इसके बाद है प्रश्न छः, रेखा चित्रेषु निर्दिष्टान वर्णान पूरयन्तु। रेखा चित्रों में निर्देश के अनुसार रंगों को भरिए। यहाँ पर ये कुछ रेखा चित्र दिए गए हैं। पहला जो चित्र है वो है एक तोते का चित्र। यहाँ पर निर्देश दिया गया है हरितः अर्थात हरे रंग से आपको इसे पूरा करना है। इसके बाद दूसरा चित्र है गुलाब का पाटलह अर्थात गुलाब के फूल का चित्र है। यहाँ पर आपको पाटलह अर्थात गुलाबी रंग को भरना है। इसके बाद है यहाँ पर ये एक कोट का चित्र है, कोट को आपको नीले रंग से भरना है। इसके बाद यहाँ पर ये एक फूल का चित्र है, यहाँ पर आपको रक्तः अर्थात लाल रंग से इसे पूरा करना है। इसके बाद यहाँ पर जो ये चित्र दिया गया है यहाँ पर आपको केसर रंग को भरना है, केसरिया रंग को। इसके बाद इस चित्र में सफ़ेद रंग, यहाँ पर इसके बाद ये केले के चित्र है, यहाँ पर पीला रंग भरना है और इसके बाद यहाँ पर आपको इस कौवे को काले रंग से भरना है। इसके बाद है योग्यता विस्तरः। सायंकाले त्वंबर कोणे, यह एक गीत है। नित्यं वयं प्रकृत्यां वर्णान् पश्यामः। नित्यं प्रतिदिन हम सभी प्रकृत्यां प्रकृति में वर्णान् पश्यामः रंगों को देखते हैं। प्रतिदिन हम सभी प्रकृति में रंगों को देखते हैं। एतत् पद्यं सर्वेषां वर्णानां रचयिता भगवान परमेश्वरः एव इति भावं प्रकटयति। एतत् पद्यम, इस पद्य में सभी वर्णों की रचना करने वाले भगवान है, इस भाव को प्रकट किया गया है। आइए गीत को पढ़ते हैं। सायंकाले त्वंबर कोणे विलिखति प्रकृति वर्णचयम रक्तम पीतम श्वेतम चित्रम नीलम शबलित दृग्विभवम। शाम के समय प्रकृति अलग-अलग तरीके से आकाश के कोने में लाल, पीले, सफेद, नीले इत्यादि विभिन्न रंगों का संग्रह करके दृश्यमान वस्तुओं को रंगीन बना रही है। वर्ण विचित्रम गगनम दृष्ट्वा बालाः सर्वे तुष्यन्ति द्रष्टुं सर्वं तस्य समीपं विहगाः विविधाः गच्छन्ति। विभिन्न रंगों वाले सुंदर आकाश को देखकर सभी बच्चे खुश हो रहे हैं। वे आकाश में विभिन्न पक्षियों को जाते हुए देख रहे हैं। प्रतिनिमिषं सह ही वर्ण विशेषः नव्यं रूपं प्राप्नोति। गंधर्वाणां मंदिरम् इत्यपि सर्वे मर्त्याः कथयन्ति।
हर पल सचमुच नए अनोखे रंग बनते रहते हैं और इसलिए सभी लोग यह कहते हैं कि यह गंधर्वों का मंदिर है। प्रतिदिनम एव गगने सायं रचिता वर्णाः केनैते तुभ्यं सर्वकलाकाराणां नायक भगवन नमो नमः। आकाश में इस प्रकार प्रतिदिन ये रंग किसके द्वारा बनाए जाते हैं? हे भगवान, सभी कलाकारों के नेता आप ही हो, मैं आपको प्रणाम करता हूँ। अमर कोशे वर्णानाम वर्गीकरणम। अमर कोश में रंगों का वर्गीकरण। अमर कोश संस्कृत डिक्शनरी है, जिसके धी वर्ग में विभिन्न रंगों का परिचय दिया गया है। पहला श्लोक पढ़ते हैं, शुक्ल शुभ्र शुचि श्वेत विशद श्वेत पांडरः अवदातः सितो गौरव वलक्षो धवलो अर्जुनः। शुक्लः शुभ्रः शुचिः श्वेतः विशदः श्वेतः पांडरः अवदातः सितः गौरः वलक्षः धवलः अर्जुनः। इन सभी नामों का प्रयोग सफेद रंग के लिए किया जाता है। इसके बाद दूसरा श्लोक है, हरिणः पांडुरः पांडुरिष्ट पांडुस्तु धूसरः कृष्णे नीला सीत श्याम काल श्यामल मेचकः। यहाँ पर रंगों के नाम है हरिणः पांडुरः पांडुः ईषत् पांडुः धूसरः कृष्णः नीलः असितः श्यामः कालः श्यामलः और मेचकः। इन सभी नामों का प्रयोग काले रंग के लिए किया जाता है। पीतौ गोरौ हरिद्राभः पलाशो हरितो हरित लोहितो रोहितो रक्तः शोणः कोकनद छवि। यहाँ पर रंगों के नाम है पीतः गोरः हरिद्राभः पालाशः हरितः हरित लोहितः रोहितः रक्तः कोकनद छवि। इन सभी रंगों का प्रयोग किया जाता है पीले रंग के लिए। इसके बाद है अव्यक्त रागस्तवरुणः श्वेत रक्तस्तु पाटलः शावः स्यात् कपिशो धूम्र धूमलौ कृष्ण लोहिते। यहाँ पर रंगों के नाम है रक्तोत्प्लाभः शोणः अव्यक्तरागः ईषद्रक्तः अरुणः श्वेतरक्तः पाटलः शावः कपिशः धूम्रः धूमलः कृष्ण लोहितः। ये जो नाम है इन सभी नामों का प्रयोग लाल रंग के लिए और लाल रंग के जो अलग अलग शेड होते हैं उनके लिए किया जाता है। इसके बाद है कडारः कपिलः पिंग पिशंगो कद्रु पिंगलोः चित्रम किर्मीर कलमाश शबलयताश्च कर्बुरे। यहाँ पर नाम है कडारः कपिलः पिंग पिशंग कद्रुः पिंगलः चित्रम किर्मीरः कलमाशः शबलः कर्बूरः विचित्र वर्णः। ये जो नाम है इन सभी रंगों का प्रयोग चित्र वर्णों मतलब जो रंग अलग अलग रंगों से मिलकर बनते हैं तो विभिन्न रंगों के लिए इन नामों का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि यहाँ पर ये शबलह शब्द है। शबलह शब्द का अर्थ है चितकबरा। चितकबरा होता है कि जिसमें कई रंग मिले होते हैं। तो इसी तरह से जो कलमाश शब्द है, कलमाश काला और सफ़ेद का जो मिक्सचर होता है उसके लिए प्रयोग किया जाता है। इसी तरह से मान लीजिए ये पिशंग शब्द है। पिशंग शब्द भी ऐसा कलर होता है जिसमें पीला और जो ब्राउन कलर, भूरा रंग होता है, वो दोनों मिले होते हैं। तो यहाँ पर ये जो आपने श्लोक पढ़े, इनमें विभिन्न रंगों के नाम दिए गए हैं संस्कृत में। इसके बाद है परियोजना कार्यम। यहाँ पर कुछ फूलों के चित्र दिए गए हैं और इनके नाम भी लिखे गए हैं। उपरीत नानाम चित्राणाम नामानि वर्णाः च के इति अभिजानन्तु लिखन्तु च। ऊपर दिए गए अनेक चित्रों के नाम और रंगों को जानिए और लिखिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो पहला चित्र है, पहले चित्र में जो फूल है वो है पाटलम अर्थात गुलाब। पाटलम कहते हैं गुलाब के फूल को। आपको इनका रंग भी जानना है और लिखना है। यहाँ पर ये जो गुलाब का फूल है ये लाल रंग का है, तो इसका वर्ण है रक्तः। इसके बाद जो दूसरा चित्र है इसका नाम है गंध पुष्पम। गंध पुष्पम कहते हैं केवड़ा को, जो केवड़े का फूल होता है उसे कहते हैं गंध पुष्पम। और इसका कलर देखिए ये पीले रंग का है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे पीतः। इसके बाद अगले चित्र में देखिए ये फूल है सूर्यकांति ही। सूर्यकांति ही कहते हैं सूरजमुखी के फूल को। सूरजमुखी का फूल है ये, इसका रंग भी पीला है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे पीतः। इसके बाद अगला चित्र है कमलम। ये कमल का फूल है, इसका रंग है गुलाबी। गुलाबी को संस्कृत में कहते हैं पाटल वर्णम, गुलाबी रंग। इसके बाद जो चित्र है वो है चंपकः का। चंपकः यानी कि चंपा का फूल। चंपा, इसका जो रंग है वो है सफ़ेद, तो यहाँ पर हम लिखेंगे श्वेतः। इसके बाद अगला चित्र देखिए, ये है कर्णोरह। कर्णोरह अर्थात कनेर, इसका रंग भी है पीला, तो यहाँ पर हम लिखेंगे पीतः। अगला चित्र देखिए, अगला चित्र है अपराजिता का। ये अपराजिता का फूल है, और जो इसका रंग है वो है नील लोहितम, नील लोहितम। इसके बाद अगले चित्र में है जपा कुसुमम, जपा कुसुमम अर्थात गुड़हल। इसका रंग भी है लाल, तो यहाँ पर लिखेंगे रक्तः। इसके बाद अगला चित्र है मल्लिका का, इसे कहते हैं मालती। इसका रंग है सफेद, तो यहाँ पर हम लिखेंगे श्वेतः। इसके बाद दूसरा प्रश्न है कक्षायाम विद्यमानानां दस वस्तूनां नामानि वर्णान् च अभिजानन्तु लिखन्तु च। कक्षा में विद्यमान दस वस्तुओं के नाम और उनके रंगों को जानिए और लिखिए। आपकी कक्षा में जो वस्तुएं हैं उनमें से आपको दस वस्तुओं के नाम लिखने हैं और उनका रंग भी बताना है। ये हैं आपकी कक्षा में विद्यमान वस्तुओं के नाम। पहली वस्तु है ब्लैक बोर्ड। ब्लैक बोर्ड को संस्कृत में कहते हैं श्यामपट्टः। इसका रंग होता है कृष्णः अर्थात काला। इसके बाद है चौक। चौक को कहते हैं सुधाखंडः। इसका रंग है श्वेतः अर्थात सफ़ेद। मेज, मेज को कहते हैं फलकम। इसका रंग है कपिलः अर्थात भूरा। इसके बाद है कुर्सी, इसे कहते हैं आसंदिका। इसका रंग भी है कपिलः। इसके बाद है रजिस्टर, रजिस्टर को कहते हैं पंजिका। इसका रंग होता है श्वेतः अर्थात सफ़ेद। इसके बाद है पेंसिल, पेंसिल को कहते हैं तुलिका। इसका रंग है कृष्ण अर्थात काला। रबड़, इसे कहते हैं घर्षकः। इसका रंग है श्वेतः अर्थात सफ़ेद। इसके बाद है बस्ता, बस्ते को कहते हैं स्यूतः। बस्ते का कोई भी रंग हो सकता है, मान लीजिए यहाँ पर है रक्तः अर्थात लाल रंग। इसके बाद है बेंच, बेंच को कहते हैं काष्ठासनम। इसका रंग होता है कपिलः अर्थात भूरा। इसके बाद है पुस्तक, पुस्तक को कहा जाता है पुस्तकम। इसका भी कोई भी रंग हो सकता है, जैसे कि मान लो यहाँ पर है नीलः अर्थात नीला। तो छात्रों, ये था आपके पाठ छः का अभ्यास कार्य तथा परियोजना कार्य। आशा करती हूँ आप सभी को अच्छी प्रकार से समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबको नमस्कार।